बताईए कि आज प्रिचंट बहुमत के साथ आपकी बेज़ा होई है पहले तो आप बताईए क्या है देखे मैं मैं अम्रोहा लोकसबाच्षेतर की जनता का धन्यवाद देना चाहता हूं बहुजन समाज़ पार्टी समाजवादी पार्टी और राश्ट्रे लोगदल के हर ए करके हमें जिताया यहां का यह मेरा एक सौभाग्य है कि मैं एक राजनेतिक कार्यकरता होने के नाते किसान परिवार से आने के बावजूद अपने विपक्ष के ऐसे प्रतियाशी को हराया जो हजारों करोड के मालिक हैं तो यह जनता जनार्धन का फैसला है उसको मैं बहु तो किसानों ने नाजवानों ने मेरे छेतर में जात और धर्म से उपर उटकरके मुझे हर वर्ग ने हर गाव में हर धर्म के लोगों ने हर जात के लोगों ने जो बोट दिया है उसका मैं धन्यवाद देता हूँ और मैं ये उम्मीद करता हूँ और ये आश्वासन देता हूँ अम्रोहा की जनता को कि उन्होंने जो मेरे पर भरोसा जताया है उनके उस भरोसे को तूटने नहीं दूँगा उनकी उन सारी अपेक्षाओं को पूरा करने की कोशिश करूँगा अच्छा आपके लिए कुछ मुश्किले हो सकती है कि इंदर में भी बीजेपी की सरकार दुबारा से बनने जा रही है मोजी दुबारा प्रसान मंतरी बनने जा रहे हैं और यह तो ऐसे में अम्रोहा के विकास को अगर बात की जाए तो आप उसके लिए क्या अपना मत्तवी देखे एक सांसद होने के नाते जो अधिकार मुझे मिलेंगे उन अधिकारों का अम्रोहा छेत्र की जनता के हित में अपने सम्विधानिक दायतों का इस्तमाल करूंगा जो इस देश में लोक तंत्र बचाने के लिए लोक तंत्र मश्बूत करने के लिए और हम्रोहा लोकSubा छेत्र की में विकास करने के लिए जो संभव होगा कि वो मैं अपनी भूमी का निभाऊंगा अब यह बहुत ही डिबेट का सवाल है कि मैं व्यक्तिकत तोर पर कभी भी ओपीनियन पोल्स और एक्जिट पोल्स का समर्थ तक नहीं मेरा मानना हूं हमेशा कि उपीनियन पॉल्स जो हैं कि होते हैं एक्जट पौल जो है वो ग्राउंट्ट त्यार करने के लिए होते हैं कि कि अगर किसी तरीके कहा कोई रिजल्ट आजआ तो उसके लिए पहले से ग्राउंड तयार कर दिया जाए और ये सक्टा बजार का एक बड़ा खेल है एक्जिट पोल मेरी अगर चलेगी संसद में मैं इस सवाल को उठाऊंगा कि ये सब बैन होना चाहिए लोगतंदर के लिए अच्छा नहीं है